MIUI 13.5 के रिगार्डिंग काफ़ी कुछ चीज़ें और लीक्स हुए हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना एक ही वीडियो में MIUI 13.5 की रिगार्डिंग सब कुछ इन्फॉर्मेशन दे दिया जाए, किस किस फ़ोन्स में आएगा, क्या कुछ फीचर्स होने वाला है, इंडिया में हमें कब तक देखने को मिलेगा और भी काफ़ी सारी चीज़ें। तो MIUI 13.5 के रिगार्डिंग सब कुछ चीज़ें आपको इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले तो MIUI 13.5 का जो डेवलपमेंट है या फिर जो टेस्टिंग है वो स्टार्ट हो चुका है काफ़ी टाइम पहले और MIUI 13.5 का जो ऑफिशियल लोगो है ये भी लीक हो चुका है। अब अगर आप लोगों को ध्यान से देखोगे तो कहीं ना कहीं ये इंस्पायर्ड है MIUI 11 के लोगों से। खैर जो भी है, बस बग्स कम होने चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्मार्टफोन्स हैं जिसमें MIUI 13 का अपडेट आया और काफ़ी सारे फ़ोन्स में काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिला, स्पेशली कैमरा डेड वाला प्रॉब्लम। तो होप, उम्मीद यही है कि MIUI 13.5 में ये सारी चीज़ें हमें बिल्कुल भी ना देखने को मिले। एंड MIUI 13 की बात करूँ तो MIUI 13 Android 11 based था, एंड्रॉयड 11 के साथ MIUI 13 launch हुआ, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे स्मार्टफोन्स हैं जिसमें MIUI 13 के साथ साथ हमें एंड्रॉयड 12 का भी अपडेट देखने को मिला। लेकिन ये जो MIUI 13.5 का अपडेट होगा ये टोटली एंड्रॉयड 12 के ऊपर बेस्ड होगा, यानी कि जिस जिस फ़ोन में एंड्रॉयड 11 चल रहा है या फिर अगर MIUI 13 का अपडेट आता है, अगर इसके बाद भी एंड्रॉयड 11 ही रहता है तो then इस केस में उन सारे स्मार्टफोन्स में MIUI 13.5 का अपडेट यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा। तो MIUI 13.5 fully Android 12 based होने वाला है, यानी कि जिस जिस फोन में एंड्रॉयड 12 का अपडेट आ जाएगा या फिर और भी काफी सारे ऐसे स्मार्टफोन्स लॉन्च होंगे जिसमें एंड्रॉयड 12 होगा बाय डिफॉल्ट, तो उन सारे फोन्स में हमें MIUI 13.5 देखने को मिलेगा। एंड लिस्ट की बात करूँ तो काफी सारे ऐसे Xiaomi, Redmi, Poco के स्मार्टफोन्स है जिसमें MIUI 13.5 का अपडेट मिलेगा। अब ये जो लिस्ट है ये ऑफिशियल लिस्ट नहीं है, लेकिन ट्रस्टेबल है, आप इस लिस्ट के ऊपर भरोसा कर सकते हो, क्योंकि Xiaomi, Redmi, Poco का जिस तरह से हिस्ट्री रहा है, जिस जिस फोन में जितनी बार एंड्रॉयड वर्जन का अपडेट आया है, चाहे बजट हो गया, मिड बजट हो गया, हाई एंड स्मार्टफोन्स हो गया, उन सबको देख के ही इस लिस्ट को बनाया गया है। हाँ, एक आध स्मार्टफोन्स इधर उधर हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर स्मार्टफोन्स जो इस लिस्ट में नाम है जिन जिन स्मार्टफोन का, उन सारे स्मार्टफोन में हमें MIUI 13.5 का अपडेट देखने को मिलेगा। एंड जिस जिस स्मार्टफोन का नाम नहीं है इस लिस्ट में, उन सारे स्मार्टफोन को यहाँ पे MIUI 13.5 का अपडेट नहीं देखने को मिलेगा। एंड फाइनली बात कर लेते हैं MIUI 13.5 की फीचर्स के बारे में, और फीचर्स भी यहाँ पे काफ़ी हद तक लीक हो चुका है, तो जो जो फीचर्स लीक हुए हैं उन्हीं सब के बारे में डिस्कस करते हैं। नाउ अभी के टाइम पे अगर आप कोई भी Xiaomi, Redmi या फिर Poco का स्मार्टफोन यूज कर रहे हो तो आप दो तरह से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सबसे पहला तो थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, एंड दूसरा हो गया वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को एक साथ अगर आप प्रेस करोगे तब स्क्रीनशॉट ले लेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो इन दोनों में से किसी भी फीचर को ऑफ करना अपने हिसाब से, या फिर अगर आप चाहते हो कि स्क्रीनशॉट लेना ही नहीं है, तब आप इन दोनों फीचर को ऑफ कर सकते हो। तो MIUI 13.5 में स्क्रीनशॉट ऑन ऑफ का फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो वो होगा यहाँ पे नोट्स के अंदर। तो नोट्स के अंदर काफी कुछ चीजें चेंज किया जाएगा। इसका जो यूआई है उसमें भी हमें एक नया यूआई देखने को मिलेगा। काफी सारे नए नए फीचर्स भी नोट्स एप्लीकेशन के अंदर ऐड होने वाला है। नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो वन हैंडेड मोड का जो एक्सपीरियंस है उसे और ज़्यादा एनहेंस किया जाएगा। अगर आप अभी देखोगे तो काफ़ी सारे अगर आप शेयर वगैरह करने जाओगे तो जो ऑप्शंस वगैरह रहता है वो एकदम कॉर्नर में रहता है, लेकिन उसे आप थोड़ा सा ऊपर किया जाएगा ताकि आपकी उंगली को उतना ज़्यादा ऊपर नीचे ना करना पड़े, एक ही जगह पे आपको जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा से अच्छा देखने को मिले। इसी के साथ जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट का मेन्यू है उसे रीडिजाइन किया जाएगा। जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है उसे और ज़्यादा एनहेंस किया जाएगा ताकि यूज़र को और ज़्यादा अच्छे से जो हायर रिफ्रेश रेट जितने भी स्मार्टफोन्स है उसे और अच्छा एक्सपीरियंस मिले। एंड इसी के साथ जो फ्लोटिंग विंडो है उसे भी और ज़्यादा इम्प्रूव किया जाएगा। एंड कैमरा यूआई की बात करूँ तो काफ़ी सारे लोग ये सोचते थे कि जब MIUI 13 का अपडेट आया तब कैमरा यूआई में कहीं ना कहीं चेंज हमें देखने को मिलेगा, लेकिन काफ़ी पुराना MIUI का कैमरा यूआई है अभी भी। लेकिन MIUI 13.5 में फाइनली जो कैमरा यूआई है उसमें हमें थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिलेगा। साथ ही साथ एक दो नए फीचर्स भी ऐड होने वाला है, जैसे कि HEIF format में आप पिक्चर्स वगैरह क्लिक कर सकते हो। HEIF जो कि एप्पल के फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन है, और JPEG की अगर मैं बात करूँ तो वो ऑलरेडी कॉम्प्रेस्ड इमेज है, तो JPEG से उतना अच्छा क्वालिटी हमें नहीं देखने को मिलता है। एंड अभी के समय में आप देखते होंगे कि 108 मेगापिक्सल, 64 मेगापिक्सल भी, भी आप फोटोज़ वगैरह ले सकते हो, तो शायद से ये एक अच्छा मूव होने वाला है। लेकिन अगर मैं अभी की बात करूँ तो काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स में, यानी कि ऑलमोस्ट हर एक स्मार्टफोन में अभी आप रॉ इमेज में भी या फिर रॉ फॉर्मेट में भी इमेज कैप्चर कर सकते हो, Xiaomi, Redmi और Poco के स्मार्टफोन में। एंड लास्ट फीचर की बात करूँ तो इथरनेट टेथरिंग का भी ऑप्शन हमें देखने को मिलेगा MIUI 13.5 के अपडेट में। तो अब तक इतने सारे फीचर्स यहाँ पे लीक हुआ है MIUI 13.5 का। होप उम्मीद यही है कि आने वाले दिनों में और हमें MIUI 13.5 के फीचर्स के बारे में मालूम पड़ेगा। नाउ फाइनली बात करते हैं अपडेट के बारे में कि MIUI 13.5 का अपडेट हमें इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है। तो इस साल के एंड तक हमें MIUI 13.5 का अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी अभी MIUI 13 आया है। काफ़ी सारे फ़ोन्स में MIUI 13 का अपडेट ही नहीं मिला है। लेकिन अगर मैं चाइना की बात करूँ तो आने वाले 2-3 महीनों के अंदर चाइना में MIUI 13.5 लॉन्च हो जाएगा। तो MIUI 13.5 में Xiaomi किस तरफ फोकस कर रहा है ज़्यादातर, क्योंकि MIUI 12.5 एनहेंस एडिशन हो गया या फिर MIUI 13 हो गया, तो Xiaomi यहाँ पे जो ऑप्टिमाइजेशन है UI के अंदर जितने भी बग्स वगैरह थे इनके ऊपर ज़्यादातर फोकस किया था। लेकिन MIUI 13.5 के ऊपर जो यूआई में चेंजेस होगा, जो यूआई का एक्सपीरियंस होगा, उसके ऊपर Xiaomi ज़्यादातर फोकस कर रहा है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और अगर कोई भी सवाल है MIUI 13.5 के रिगार्डिंग तो नीचे मुझे आप कमेंट करके बताना मत भूलेगा। एंड इसी के साथ और भी अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे बाकी सारे सोशल मीडिया हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.